तो दोस्तों हर न्यूज़ गलत नहीं होता है, हर न्यूज़ बेकार नहीं होता है। आप लोग हर न्यूज़ को गलत समझ लेते हैं और बोलते हैं कि नहीं ये गलत न्यूज़ है, फेक न्यूज़ है। तो प्रॉपर एक्सप्लेन करने वाला हूं दोस्तों, और जो मैं बताऊंगा, जो लोग यूएई दुबई में रहते हैं उसमें 99% लोग मेरे बात से सहमत होंगे। तो प्रॉपर एक्सप्लेन करने वाला हूं दोस्तों, 2-3 मिनट का वीडियो है, लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके, क्योंकि आपको बेनिफिट नहीं मिल पाता है। गवर्नमेंट कोई भी लॉ लाती है, कोई भी कानून लाती है तो आपको उसका बेनिफिट नहीं मिलता है। कारण क्या है, आपको नॉलेज नहीं होता। इसलिए आप अपडेटेड रहा करो, जहाँ भी जिस भी कंट्री में आप काम करते हो, Oman, Qatar, Saudi, Bahrain, Dubai, कहीं पर भी काम कर रहे हो तो आप उस कंट्री का रूल सिस्टम आप देखते रहो, ताकि कोई भी सिस्टम आए तो आपको राइट पता हो, तो आप कंपनी से लड़ सकते हो, आप उससे फ़ायदा ले सकते हो। तो इस वीडियो में आपको प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, क्योंकि मुझसे दोस्तों लगभग 1 लाख वर्कर भाई जुड़े हुए, 1 लाख से ज़्यादा इंडिया से वीडियो देखते हैं, नेपाल से, बांग्लादेश से, पाकिस्तान से, और भी जितने Gulf country, Oman, Qatar, Saudi, Bahrain, हर कंट्री से वीडियो देखते हैं। और बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये भी कन्फ्यूजन रहता है, सवाल रहता है, और बार बार मुझे कमेंट करके पूछते हैं कि आखिरकार, क्योंकि पहले क्या होता था दोस्तों कि यहाँ पे इतना महंगाई नहीं थे। जो लोग दुबई में हैं उन लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि अब सैलरी कम है दोस्तों और महंगाई यहाँ पे ज़्यादा। पहले जो खाने का पैसे लगता था दो ढाई सौ तीन सौ दरम, वो अभी चार सौ पाँच सौ तक दोस्तों यहाँ पे खाने का पैसे लग जाते हैं। अगर इंसान जो लेबर कैटेगरी का लोग है अपने खाने पे कंट्रोल ना करे तो दोस्तों एक दरम वो घर पे नहीं भेज सकते हैं, क्योंकि महंगाई यहाँ पे ज़्यादा बढ़ गई है और सैलरी अभी जैसे पहले थी वैसे ही है। तो इसी वीडियो में दोस्तों मैं जो बताने वाला हूँ, क्योंकि जो मैं यहाँ पे हूँ वो सच बताऊँगा, और मैं जैसा बता बोला कि जो यहाँ पे है वो लोग ज़रूर इस बात से सहमत हुए। तो दोस्तों जो वर्कर की सैलरी जो होनी चाहिए या दोस्तों वर्कर की सैलरी जो होगी, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मेरी कितनी सैलरी होगी दुबई में तो मैं आ सकता हूँ और यहाँ पे काम कर सकता हूँ अच्छे से और मैं थोड़ा बहुत पैसे बचा सकता हूँ। तो देखिए वर्कर की सैलरी अगर किसी भी कंपनी में आप आ रहे हो, अगर आप टेक्नीशियन हो, ठीक है, तो स्टार्टिंग फ्रेशर हो, तो अगर कोई कंपनी आपको 1500 दरहम दे रही है तो आपको लिए लगभग सही है, ठीक है, 1500 दरहम और उसके अलावा ओवर टाइम, मतलब 300-400 दरहम का अगर आप ओवर टाइम आ जाता है तो 1800-1900 दरहम अगर आपको आता है तो 400-500 खा लोगे, बाकी 1500 दरहम आपको बचेगा। अगर 1400-1500 तो लगभग 30-32 हज़ार हो जाएगा, तो लगभग आपके लिए सही है। लेकिन जो हेल्पर है, मान लीजिए बहुत सारे लोग हेल्पर में आते हैं, तो मिनिमम जो हेल्पर की सैलरी होनी चाहिए दोस्तों, मेरे ख्याल से, मेरा जो यहाँ पे एक्सपीरियंस है और आप थोड़े पैसे बचा सकते हो, वो 1200 दरहम, ठीक है। 1200 दरहम से अगर कम है सैलरी दोस्तों तो यहाँ पे आने से कोई फ़ायदा नहीं है, आप यहाँ से कोई पैसे बचा भी नहीं पाओगे, लगभग पाँच छः सौ दरहम तो खा जाओगे, मोबाइल में खर्च कर दोगे तो फिर आपको बचेगा। तो दोस्तों अगर आप टेक्नीशियन हो तो आपकी कम से कम सैलरी होनी चाहिए 1500 दरहम, और अगर आप हेल्पर में आ रहे हो तो आपको 1200 दरहम सैलरी होगी, तभी यहाँ पे आओ। नीचे कमेंट सेक्शन में अपना राय ज़रूर लिखना भाई।